डेट है आज 9 फरवरी 2023। ये सब टॉपिक डिस्कस करेंगे इस क्लास में। फर्स्ट टॉपिक है डिकिंसोनिया। ये सिर्फ प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। इसके कुछ फॉसिल्स मिले हैं भोपाल में। फॉसिल्स का मतलब रिमेन्स यानी कि अवशेष, और दो साल पहले भी इसके कुछ अवशेष देखे गए भोपाल में। ये एक्सटिंक्ट हो चुका है, एक प्राणी था, जीव था, लगभग करोड़ों साल पहले ये जिया करता था, लेकिन अब एक्सटिंक्ट हो चुका है, लुप्त हो चुका है। अब इसका एक भी प्राणी नहीं जीता है। जो डिकिंसोनिया है, इसके कुछ ऐसे फॉसिल्स मिले हैं भोपाल में। ये बेसल एनिमल जो होते हैं उनके ही जीन का एक टाइप है जो एक्सटिंक्ट हो चुका है, और ये लेट इडियाकारन पीरियड में जिया करता था। ऑस्ट्रेलिया के आसपास, रसिया और यूक्रेन के आसपास ये रहा करता था। ये देखो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया के आसपास, इधर ये रसिया और यूक्रेन, रसिया यूक्रेन के बारे में आप जानते हो जो युद्ध चल रहा है, इसके आसपास ये रहा करता था लगभग करोड़ों साल पहले, इडियाकारन लेट पीरियड में, इडियाकारन पीरियड में ये रहा करता था। इसकी जो डिस्कवरी हुई है उससे ये माना जाता है कि ये एक एनिमल था, पशु का ही टाइप था डिकिंसोनिया। तो देखो यूपीएससी इस तरह से पूछती है, आपको ये वर्ड दे देगी और ऑप्शन में देती है ये एनिमल है या बर्ड का टाइप है या ह्यूमन का कोई टाइप है, इस तरह से पूछती है। तो आपको याद रखना है ये डिकिंसोनिया एक एनिमल था, एनिमल। देखो लगभग चौवन करोड़ साल पहले यानी कि 451 मिलियन ईयर्स एगो पहले, इस पीरियड को बोलते हैं कैम्ब्रियन पीरियड, कैम्ब्रियन पीरियड। और कैम्ब्रियन पीरियड में देखो इससे पहले लगभग, इससे पहले ही ये माना जाता है इडिकारियन पीरियड या इडियाकारियन पीरियड, लगभग 20 मिलियन ईयर्स एगो यानी कि 2 करोड़ साल पहले कैम्ब्रियन पीरियड से ये इडियाकारियन पीरियड माना जाता है। तो ये आप याद रख सकते हो कि इडियाकारियन या इडिकारन पीरियड है जो ये किस टाइम का है और कैम्ब्रियन पीरियड किस टाइम का है। और इसी टाइम में जो ये कैम्ब्रियन पीरियड है लगभग चौवन करोड़ साल पहले, इसी टाइम पे मॉडर्न एनिमल की जो लाइफ है उसका इमरजेंस होता है वर्ल्ड में। नेक्स्ट टॉपिक है किनुमाइसिन। ये भी सिर्फ प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है मेनली। किनुमाइसिन देखो एक ये समझ लो एक बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया का टाइप है, ये एंटी माइक्रोबियल एजेंट है। एंटी माइक्रोबल का मतलब है, एंटी का मतलब अपोजिट, माइक्रोबियल मतलब माइक्रो, माइक्रोब जो होते हैं, माइक्रोब का मतलब कोई भी ऐसा बैक्टीरिया या फंगस जो बॉडी को नुकसान पहुंचाता हो, तो ऐसे माइक्रोब्स जीव हो गए, छोटे-छोटे ऑर्गेनिज्म जो होते हैं, या नुकसान ना भी पहुंचाता हो ऐसे ऑर्गेनिज्म को भी माइक्रोब में आते हैं सारे ये। तो एंटी माइक्रोबियल का मतलब हो गया है माइक्रो जो जीव हैं उनको पहुंचाना, नुकसान पहुंचाना या उनको मारना। तो ये कीनोमाइसिन एंटी माइक्रोबियल एजेंट की तरह काम करता है। ऐसे यूनिवर्सिटी ने खोजा एक, ये लीबनिज इंस्टीट्यूट है for natural product research and infection biology. तो इसके कुछ वैज्ञानिक हैं, रिसर्च रिसर्चर हैं, उन्होंने ये खोजा है कीनोमाइसिन एंटी माइक्रोबियल एजेंट। कुछ इस तरह का दिखता है ये ये छोटे छोटे से जीव दिखाई दे रहे हैं जो आपको। जो ये ग्रुप है एंटी माइक्रोबियल एजेंट का, जो कीनोमाइसिन जिसको अभी खोजा गया है, इसका जो विकास होता है वो एक बैक्टीरिया का जीन है। देखो स्यूडोमोनस, स्यूडोमोनस, इससे ही ये डेवलप हुआ है कीनोमाइसिन स्यूडोमोनस से। और जो स्यूडोमोनस है ये क्या है, ये एक बैक्टीरिया का ही टाइप है, बैक्टीरिया जर्म का ही टाइप है जो इन्वायरमेंट में पाया जाता है, सॉइल में भी, वाटर में भी पाया जाता है स्यूडोमोनस। तो ये बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया का टाइप ये जो अभी खोजा गया है। कुछ रिसर्चर हैं, उन्होंने ये भी पाया है कि ये जो बैक्टीरिया का टाइप मिला है कीनोमाइसिन, ये देखो प्लांट में जो फंगल डिसीज हो जाती है, कुछ फफूंदी लग जाती है ना प्लांट में, पौधों में, जिसकी वजह से वो ख़राब हो जाते हैं प्लांट, या ह्यूमन बॉडी में फंगी लग जाती है। देखो कई बार खुजली हो जाती है, खुजली जो होती है ह्यूमन बॉडी में वो फंगस के कारण होती है। अब ऐसी जो बीमारी होती है उन बीमारी को यानी कि फंगी को मारने का काम करता है ये जो कीनोमाइसिन बैक्टीरिया मिला है, यानी कि एंटी फंगल डिसीज को ठीक, यानी एंटी फंगल की तरह काम करता है, यानी कि फंगल डिसीज को ये ठीक कर सकता है। ये जो कीनोमाइसिन है, प्लांट में देखो बहुत सारे पेस्ट होते हैं, जैसे बोट, ये बोटीराइट, बोट्राइटिस सिनीरिया, बो, बोट्राइटिस सिनेरिया, सिनीरी, सिनेरिया, कुछ भी प्रोनाउंसिएशन हो सकती है इसकी। बोट्राइटिस साइनेरी भी बोल सकते हैं, या सिनेरी या सिनेरिया। ये जो पेस्ट होते हैं, पेस्ट का मतलब समझते हो आप? पेस्ट का मतलब है यानी कि ऐसे कीट, ऐसे इंसेक्ट जो विनाशकारी होते हैं, यानी कि पौधों को, प्लांट्स को नुकसान पहुंचाते हैं। तो ऐसे जो पेस्ट पेस्ट हैं उनको भी ये मारने का काम कर सकता है कीनोमाइसिन। और ये जो बोट्राइटिस सिनेरी होते हैं, ये देखो क्रॉप्स को नुकसान पहुंचाते हैं। जब ये फसलों में लग जाते हैं, फसलों को सड़ा देते हैं, तो हार्वेस्ट के टाइम पे लगभग ये लगते हैं। और जो हार्वेस्ट का मतलब जब फसलों की कटाई का टाइम होता है तो उस टाइम पे फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं ऐसे ये जो पेस्ट होते हैं, तो इनको भी मारने का काम कर सकता है ये कीनोमाइसिन। तो फंगी को भी अफेक्ट करता है। और ह्यूमन बॉडी में देखो एक ऐसी फंगी है जो लगभग बहुत ज़्यादा डेंजरस है और कॉमनली पाई जाती है और होती है, जिसकी वजह से बहुत सारी बीमारी होती है, खुजली टाइप की बीमारी, इचिंग। इस फंगी का नाम है कैंडिडा एल्बिकन्स। ये कैंडिडा एल्बिकन्स को भी अफेक्ट कर सकता है कीनोमाइसिन, जो कि ये कैंडिडा एल्बिकन्स प्लांट और ह्यूमन सेल्स दोनों को नुकसान पहुंचाती है, दोनों के लिए हार्मलेस मतलब हार्मफुल है एक तरह से।
कीनोमाइसिन देखो एक एनवायरनमेंट फ्रेंडली अल्टरनेटिव है केमिकल पेस्टिसाइड्स का, यानी कि जो प्लांट्स में जैसे फसल उगाते हैं उसमें केमिकल पेस्टिसाइड डाले जाते हैं, कीटनाशक दवाइयाँ उन्हें कीटों को मारने के लिए, तो उनको ना यूज करके अगर कीनोमाइसिन को यूज किया जाए तो इससे इन्वायरमेंट को भी नुकसान नहीं होगा। नेक्स्ट टॉपिक है वर्मिन्स। वर्मिन्स देखो ऐसे जीव होते हैं, यानी कि एक तरह से एनिमल्स, इनको वर्मिन्स नाम इसलिए दिया जाता है क्योंकि वो एनिमल्स जो ह्यूमंस को, क्रॉप को या प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाते हैं तो गवर्नमेंट उनको वर्मिन डिक्लेयर कर देती है, यानी कि ये अटैक कर रहे हैं ह्यूमंस को या ह्यूमन प्रॉपर्टी को या क्रॉप को, लाइव स्टॉक को, पशुओं को नुकसान पहुंचा रहे हैं, जो डोमेस्टिक एनिमल होते हैं जैसे भैंस गाय को नुकसान पहुंचा रहे हैं, ऐसे पशुओं को डिक्लेयर कर देती है गवर्नमेंट वर्मिन। अब ऐसे पशुओं को वर्मिन जब डिक्लेयर कर दिया जाता है तो फिर उनको हंट करने का एक तरह से राइट मिल जाता है, यानी कि कोई भी आदमी उन्हें शिकार कर सकता है, मार सकता है उन्हें। तो ऐसे प्राणी को बोलते हैं वर्मिन्स। अभी न्यूज में इसलिए है, एक wild life institute of India है, ये देखो प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है वर्मिन्स, और मेंस के लिए भी, जीएस पेपर थ्री के लिए। जो wild life institute of India है एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट है और ये 1982 में बनाया गया था, उन्नीस सौ बयासी में, वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया गया था ये। और ये ministry of environment forest and climate change है, यानी कि पर्यावरण मंत्रालय जो हमारा, उसके अंडर ये काम करता है wild life institute of India. ये एक ऐसा मेथड डेवलप कर रहा है जिसकी वजह से वर्मिन्स की जो पॉपुलेशन है उसको कम किया जा सके। क्या है उस मेथड का नाम? Immuno contraceptive measures. Immuno contraceptive ऐसे, ऐसे मेथड हैं कि इसमें क्या है कि बॉडी की जो इम्यूनो, इम्यूनिटी है ना, वो इम्यूनिटी को यूज करके प्रेगनेंसी को प्रिवेंट किया जा सकता है। आसान भाषा में समझते, समझते हैं, इम्यूनिटी का मतलब होता है प्रति, प्रतिरोधक क्षमता, यानी कि रोगों से लड़ने की जो हमारी बॉडी की क्षमता होती है उसको यूज करके प्रेगनेंसी को रोका जा सकता है। यानी कि गर्भ से ना ठहरे कोई पशु, जो फीमेल पशु है, उसकी इम्यूनिटी को यूज करके ऐसा मेथड अपनाया जाता है, उसी को बोलते हैं इम्यूनो कॉन्ट्रासेप्टिव मेजर्स। तो इनकी पॉपुलेशन को कम करने के लिए एक इम्यूनो कॉन्ट्रासेप्टिव मेजर्स पे काम कर रहा है ये wild life institute of India, ताकि इनकी पॉपुलेशन को कम किया जा सके, वर्मिन्स की पॉपुलेशन को। तो ये वर्मिन्स यूजुअली प्रॉब्लमेटिक समझे जाते हैं, यानी कि ऐसे एनिमल हैं जो प्रॉब्लम, नुकसान पहुंचाते हैं, परेशानी खड़ी करते हैं और अटैक करते हैं ह्यूमंस को, क्रॉप्स को, लाइव स्टॉक को, प्रॉपर्टी को। ये species vermins wild life protection act है हमारा 1972 का, उन्नीस सौ बहत्तर का, इसके शेड्यूल फाइव में रखे जाते हैं, शेड्यूल फाइव में।
यानी कि शेड्यूल फाइव में जो एनिमल रखे जाते हैं ना, उनको शिकार कर सकते हो बिना गवर्नमेंट की परमिशन के, मार सकते हो आप उन्हें और शिकार कर सकते हो। इसमें कैसे प्राणी आते हैं? इसमें ऐसे आते हैं जैसे माइस, रेट, यानी कि चूहे, चूहे का शिकार कर सकते हो आप। लेकिन चूहे का शिकार करना भी इतना आसान बात नहीं है भाई साहब, मारना बहुत मुश्किल होता है उसे। कभी मारा हो तो आपको पता चला होगा। तो ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, ये क्या है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पिछले अगर छः सात सालों को आप उठा के देखोगे प्रीलिम के क्वेश्चन पेपर, तीन से चार बार पूछा गया है इससे क्वेश्चन। और इसके लिए दो लेक्चर, दो लेक्चर एनवायरनमेंट की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएँगे डिटेल में। उनमें दोनों में अलग-अलग है बातें जो आपको सीखने को मिलेंगी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का। तो इसके बारे में हम ब्रीफली पढ़ते हैं, जो इसके छः शेड्यूल हैं वो क्या-क्या कहते हैं। छः शेड्यूल में इसमें सिक्स शेड्यूल, और उनमें से जो पहला शेड्यूल है शेड्यूल वन, और शेड्यूल टू है उसका पार्ट टू, शेड्यूल टू का पार्ट टू। इन शेड्यूल में भी पार्ट होते हैं, पार्ट वन टू थ्री ऐसे करके। तो शेड्यूल वन है और शेड्यूल टू का पार्ट टू, इसमें जो एनिमल डाले गए हैं मेंशन कर दिया, उनका नाम मेंशन कर दिया कि ये ये एनिमल है इनमें, उनको हाईएस्ट प्रोटेक्शन मिलती है, यानी कि आप उनको ना कुछ भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते। अगर आपने उनको पत्थर भी मारा है ना एनिमल को, या नुकसान पहुंचाया, कुछ शिकार करने की कोशिश भी की है, तो आपको सज़ा हो सकती है, फाइन भी देना पड़ सकता है। ऐसे कौन से एनिमल होते हैं? जैसे देखो हिमालयन ब्राउन बियर, भालू, भालू होते हैं हिमालयन एरिया में, ये ब्राउन बियर पाए, पाए जाते हैं भालू। इंडियन एलिफेंट या टाइगर, लियोपार्ड, ऐसे एनिमल होते हैं, ये शेड्यूल वन में डाले जाते हैं और शेड्यूल पार्ट टू में, शेड्यूल टू पार्ट टू में। दूसरे एनिमल आते हैं जो शेड्यूल थ्री और शेड्यूल फोर में डाले जाते हैं। इन एनिमल को भी प्रोटेक्शन मिलती है, सिक्योर होते हैं ये, लेकिन इन, इनके अगर आप इनको नुकसान पहुंचाओगे तो कम पेनल्टी लगती है थोड़ी। जो शेड्यूल वन में एनिमल होते हैं उनमें जितनी पेनल्टी होती है उनसे थोड़ी कम पेनल्टी होती है। इसमें एनिमल आते हैं जैसे बार्किंग बियर, ये होता है barking deer, sorry barking deer का मतलब हिरन, हिरन का ही एक टाइप है। फाल्कन्स, किंगफिशर, टॉर्टोइज, कछुआ जो होते हैं, इनको आपने नुकसान पहुंचाया या इनका शिकार किया तो आपको पेनल्टी लग सकती है, लेकिन कम लगेगी जितना शेड्यूल वन में होती है उनसे कम। नेक्स्ट आता है शेड्यूल फाइव। शेड्यूल फाइव में ऐसे एनिमल हैं जिनको हंट किया जा सकता है और वन वर्मिन डिक्लेयर कर देते हैं, वर्मिन जिनका आप शिकार कर सकते हो। जैसे कॉमन क्रो, जो कोवा होता है, कोवा देखा होगा आपने काला सा। माइस, रेट, चूहे का प्रकार है। फ्रूट बैट्स, चमगादड़ जो होती है, इनका आप शिकार कर सकते हो, हंट कर सकते हो। नेक्स्ट आता है शेड्यूल सिक्स। शेड्यूल सिक्स में प्लांट और ट्री या क्रॉप रखी जाती हैं। ऐसे प्लांट ट्री क्रॉप हैं, यानी कि ऐसी फसलें या पौधे या पेड़ ऐसे हैं जिनको आप नॉर्मली प्लांट नहीं कर सकते, उगा नहीं सकते, इन पे बैन लगा दिया जाता है, इनका आप कल्टीवेशन नहीं कर सकते, यानी कि इनको उगा नहीं सकते। जैसे कुठ का ट्री है, पेड़ है, ये रेड वांडा है, पिचर प्लांट है, इस तरह के ट्री प्लांट है, इनको आप उगा नहीं सकते बिना परमिशन के।
नेक्स्ट टॉपिक है बार्ड। बार्ड देखो एक सॉफ्टवेयर है, एक एप्लीकेशन है जिस पे गूगल काम करने जा रहा है, यानी कि गूगल ने अनाउंस किया है, ये एक तरह से चैटबॉट होगा, artificial intelligence based chatbot. Chatbot क्या होते हैं और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पता ही होगा आपको। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कोई भी ऐसा सॉफ्टवेयर या मशीन जो ह्यूमन के दिमाग की तरह अपने आप काम करे, जैसे आप कुछ उससे पूछो या कुछ कहो, अपने आप सोच के वो काम कर दे आपका। तो ऐसे रोबोट भी होते हैं, जैसे आप उनसे पानी लाने के लिए कहो, रोबोट होते हैं, वो पानी ले आएँगे, उनमें प्रोग्रामिंग होती है, वो सुन लेते हैं, सेंसर लगे होते हैं, तो उनकी वजह से वो पहचान लेते हैं। तो ह्यूमन ब्रेन की तरह जो काम करते हैं, तो ऐसे मशीन को या सॉफ्टवेयर को बोलते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड सॉफ्टवेयर या मशीन। तो ये एक चैटबॉट होगा। चैटबॉट क्या होते हैं? चैटबॉट ऐसी जैसे आपने टेलीग्राम चलाया होगा, टेलीग्राम की ऐप व्हाट्सएप की तरह, उस पर बहुत सारे चैट चैटबॉट बने होते हैं, उन पर आप कुछ लिखते हो तो उस तरफ से जवाब आ जाता है। या टेलीग्राम का ही खुद का चैटबॉट होता है, उस पर आप कुछ आंसर लिखते हो, टेलीग्राम के बारे में कुछ पूछते हो इन्फॉर्मेशन, वहाँ से ऑटोमेटिकली आ जाता है सॉफ्टवेयर के जरिए जवाब। तो इस पर कोई आदमी जवाब नहीं देता, सॉफ्टवेयर ही देता है, उसे बोलते हैं चैटबॉट। तो इस तरह का चैटबॉट एक देखो चैट जीपीटी, चैट जीपीटी भी न्यूज में था, चैट जीपीटी बहुत ज़्यादा न्यूज में है, इसको आप डाउनलोड कर सकते हो प्ले स्टोर से, एक एप्लीकेशन ही है। तो बार्ड जो है ये गूगल का चैटबॉट है जिस पे काम कर रहा है, गूगल डेवलप कर रहा है इस पे। जो बार्ड है ये देखो एक लैम्डा एक सॉफ्टवेयर है लैम्डा, उसका ही एक लाइट वेट वर्जन है। लैम्डा का मतलब है language model for dialogue application, उसका ही एक ये लाइट वेट वर्जन है जो बार्ड जिस पे गूगल काम कर रहा है, बार्ड। जो चैट जीपीटी है ये देखो ओपन एआई एक सॉफ्टवेयर कंपनी है, समझ लो ओपन एआई, इसने डेवलप किया था चैट जीपीटी। ये ओपन एआई अमेरिका की एक एजेंसी है, कंपनी है ये मान लो, और ये माइक्रोसॉफ्ट के एज्योर क्लाउड सर्विस से पावर्ड है चैट जीपीटी। नेक्स्ट टॉपिक है जुपिटर के बारे में। देखो अभी साइंटिस्ट ने कुछ नए मून्स ढूंढे हैं। मून का मतलब चंद्रमा। देखो अर्थ का जो, अर्थ का एक मून है चंद्रमा, तो अर्थ का ये सैटेलाइट है, सैटेलाइट, क्योंकि ये प्लानेट नहीं है मून, तो उसका नाम दे दिया सैटेलाइट। थोड़ा छोटा होता है जिसे उपग्रह बोलते हैं हिंदी में। तो इस तरह से अगर कोई ऐसे उपग्रह सैटेलाइट मिलते हैं किसी और ग्रह के, तो उन्हें भी मून का नाम दे दिया जाता है, मून का नाम। तो एक तरह से उपाधि है ये। तो ऐसे नए जुपिटर के जो बृहस्पति ग्रह है, बारह नए मून मिले हैं, और इस तरह बारह नए मून मिलने पे इसके टोटल जो मून है 92 हो गए हैं, यानी कि जुपिटर के अब टोटल जो उपग्रह हैं 92 हो गए हैं, और अब सबसे ज़्यादा हो गए हैं। पहले सैटर्न के माने जाते थे, शनि ग्रह के। शनि ग्रह पे सबसे ज़्यादा मून थे, उपग्रह थे, लेकिन अब जुपिटर ये टॉप पे आ गया है। तो बस इतना याद रखना, जुपिटर के पास 92 सबसे ज़्यादा सैटेलाइट है, मून्स हैं। नेक्स्ट टॉपिक है G twenty stay safe online campaign. ये प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है मेनली। देखो जी ट्वेंटी आप जानते हो 19 कंट्रीज प्लस एक यूरोपियन यूनियन, इसमें लगभग 20 कंट्री का एक ग्रुप माना जाता है, लेकिन एक यूरोपियन यूनियन एक संस्था है। तो ये जी ट्वेंटी की अभी प्रेसिडेंटशिप जो अध्यक्षता है वो इंडिया के पास है। इसने कैंपेन चलाई है, कैंपेन चलाई है, अभियान चलाया है स्टे सेफ online. किसके साथ मिलके? देखो ये जी ट्वेंटी की स्टे सेफ online campaign है, ये मेटा कंपनी है एक। मेटा कंपनी आप जानते हो क्या है? जो फेसबुक है, फेसबुक तो आप जानते हो, फेसबुक चलाया होगा, फेसबुक, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, ये देखो इनकी पेरेंट कंपनी है मेटा। मेटा की ही ये सब्सिडारी कंपनी है फेसबुक, इंस्टा, व्हाट्सअप। तो मेटा कंपनी ने मिलके और हमारी जो मिनिस्ट्री ऑफ IT है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री, उन दोनों ने मिलके ये चलाया है G twenty stay safe online campaign, एक अभियान ऑनलाइन और डिजिटल सुरक्षा कैंपेन। ये कैंपेन चलाएँ किस लिए? इसमें देखो जो यूथ है, नौजवान है, उनको एजुकेट किया जाएगा, यानी कि उनको शिक्षा दी जाएगी। किस तरह की शिक्षा? मिस इंफॉर्मेशन से बचने की, यानी कि जो इंफॉर्मेशन ऐसी है जो सही नहीं है, गलत है, उस इंफॉर्मेशन से बचने की इन्हें एजुकेशन दी जाएगी इस कैंपेन के जरिए। यानी कि वो ऑनलाइन सिस्टम को इंटरनेट पे कैसे वो सेफली उसे यूज कर सकें, इस तरह की उन्हें सूचना दी जाएगी इस प्रोग्राम के अंतर्गत। इसमें देखो मल्टीपल इंडियन लैंग्वेज में वेरियस चैनल क्रिएट किए जाएंगे, यानी कि लोगों को कई सारी भाषा में अवेयरनेस दी जाएगी, यानी कि उन्हें जागरूक किया जाएगा और उन्हें डिजिटल लिटरेसी दी जाएगी। इस तरह के दिल्ली के स्कूल्स और कॉलेजेस में से टेन थाउजेंड स्टूडेंट्स चूज किए जाएंगे और उनको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी और इनको डिजिटल लिटरेसी प्रोवाइड की जाएगी, यानी कि इन्हें सिखाया जाएगा कि ऑनलाइन कैसे सेफ रहा जाता है, कैसे आप बच सकते हो मिस इन्फॉर्मेशन से, या कोई साइबर बुलिंग करता है आप पे। साइबर बुलिंग का मतलब इंटरनेट के जरिए आपको कोई धमकाता है, आपको ब्लैकमेलिंग करता है, तो इनसे कैसे बचा जाए, इस तरह की आपको शिक्षा दी जाएगी टेन थाउजेंड स्टूडेंट्स को। और वो टेन थाउजेंड स्टूडेंट्स पूरे इंटरनेट पे जागरूकता फैलाएंगे, बच्चों को, स्टूडेंट्स को, लोगों को अवेयर करेंगे कि किस तरह से आप बच सकते हो साइबर बुलिंग से, सेक्सटॉर्शन से। सेक्सटॉर्शन होता है कि जब कोई मान लो आपको डरा धमका के आपकी कोई प्राइवेट फोटो या वीडियो मांगे आपसे, तो उसे बोलेंगे सेक्सटॉर्शन। ट्रोलिंग करना, ट्रोलिंग तो आप जानते होंगे, ट्रोलिंग करते हैं जैसे इंटरनेट पे।
किसी के नाम को उछालते हैं, या आइडेंटिटी थेफ्ट, या how to safely browse internet, internet को कैसे सेफली ब्राउज की जा ब्राउज किया जा सके, इस तरह की शिक्षा एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी इन टेन थाउजेंड स्टूडेंट्स को इस अभियान में, इस कैंपेन में। तो यही टॉपिक थे आज के।